Artificial Intelligence यह आपके और मेरे लाइप में, मेरे कहने का मतलब है हम सभी human being के लाइप में एक बहुत बड़ा revolution लाने वाला है तो इसलिए मैं हमेशा कहता हूँ कि EI को समझ लो, EI को जान लो, सीख लो और इसलिए मैंने चैट GPT की उपर आलड़ी एक वीडियो बनाया था जो की उपर आई बटन में आपको उसकी लिंक मिल जाएगी और चैट GPT की वज़े से किन लोगों की जॉप खतरे में आ सकती है इसकी उपर भी मैंने Learn More चैनल में हाली में वीडियो बनाया है जिसकी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मैं दे दूँगा जरूर चेक आउट करना अब इस उडियो में मैं आपको Artificial Intelligence अपने मोबाइल में AI बेसिकली अपने मोबाइल में कैसे इस्तमाल करना है यह सिखाने हो ला हूँ तो इंट्रेस्टर तो वीडियो एड तक देखिएगा सीधी बात नो बकवास चलिए यह वीडियो शुरू करते खास तो सबसे पहले मैं क्या कर रहा हूँ सबसे पहले मैं में मोबाइल उठा रहा हूं मैं Play Store पे यहाँ पे प्ले स्टोर अप्लिक करूंगा यहां पे मैं मैं बिंग चैट करूँ गा भीफेप किया हूँ यहां पर कर Julius cit यह वाला application Microsoft की तरब से है, मैं इसे install कर रहा हूँ, देखें यह install हो रहा है, लेकिन मैं आपको बता हूँ कि Microsoft दिन पर कुछ ना कुछ नया introduce करते जा रहा है, और यहां पर mobile की उपर भी AI आप इस्तमाल कर सकते हैं, इनके यह बिंग वाले application के अंदर, तो यह AI मैं आप इस्तमा प्रब्लम का जवाब कैसे देता है, हम इसके साथ chat करने वाले है, यहां पर मैं इस application को open करता हूँ, यहां पर यह application open हो चुका है, वाँ, logo animated हो चुका है, इसे मैं allow कर देता हूँ, तो यहां पर बिंग इस तरह से open हो चुका है, और नीचे आपको एक middle मैं आइकोन दिखाई मैं balance लेता हूँ यहां पर और उसके बाद ठीक है, यहां पर ask me anything, एक option आपको दिखाए दे रहा है, उसके पर tap कीजिए और यहां पर आप अपना सवाल जो भी पूछी है, जैसे मैं यहां पर कोई poem लिखना चाता हूँ, आपके लिए मैं पोएम लिखना चाता हूँ, तो म मैं भी लिख सकता हूँ, मैं college के जमाने में poem लिखता था, लेकिन अभी मैं technology में आ गया, तो मैं AI से लिखवा हूँगा आपके लिए poem, खास आपके लिए, चली देखते, AI क्या poem लिख रहा है, can you write a poem in Hindi for my students, यह मेरा सवाल है, और नीचे मैं आपको दिखाए दे रहा है, answer generate कर रहा है, sure, here is a poem that you can share with your students, वो हो, poem लिख रहा है, जो दिल को छू जाए, वही अच्छी कविता है, जो बार बार पढ़ने पर नया सा लगे हर बार, जो आपके दिल में हो, वही आपके लिए सही हो, कुछ नया करने की होड में पुरानी कलपनाओं को मद भूलो, हमको भी म मद भूलो, राइट, चैनल को सब्सक्राइब करना भी मद भूलो, लाइक करना भी मद भूलो, सपनों के संसार में आपका स्वागत है, हमेशा कुछ रहना है, तो सपनों को पूरा करना है, क्या बात है, यह मैंने, AI ने कविता लिखी है, हमारे लिए, तो basically ऐसे डेर सारे स इंग्लिश में भी कनवर्ट करके ले सकते है, यह पर माइक पे क्लिक करके बोल के भी सवाल पूछ सकते है, और उपर यह पर इनको कॉपी करना है, तो यह पर छोटा सा कॉपी ऑप्शन भी आपको दिया है, साथी में आप AI को बता सकती कि यह पोएम आपको अच्छी लगी तो डिसलाइक कर दो, मतलब वो अपने आपको इंप्रू करता है, तो आप अपने यहाँ पर यूजरूर सब्बेट करो, कि आपने जो सवाल पूछा उसका जवाब अगर उसने प्रॉपर दिया है, तो उसे आप लाइक दो, अगर प्रॉपर नहीं दिया है, तो ताकि वो उसे सीख रहा है, यह आटोमेटिक सीखने वाली मसीन है, यह आटिफिशल इंटिलिजेंसी है, जो आपके सवालों के उपर काम करता है, आप जैसे चाट करते जाओगे, वैसे जवाब देते जाएगा, और आप चाट को लाइक करोगे, तो उसे समझ में आएगा कि यह यह मैंने प्रॉपर दिया है, तो यह इंप्रूव होते जा रहा है, तो आप ज़्यादा से ज़्यादा AI टूल का इस्तमाल करो अपने काम में, तो आप बोलो गयार सर मैं तो दिन बर Excel में काम करता हूँ, मैं आपको बताओ, Excel के अंदर आप AI इस्तमाल कर सकते, चाट GPT के यू मैं चाहता हूँ कि यह कोर्स आप सीखे, आप थोड़ा सा स्मार्ट बने, जमाने के साथ आगे बढ़े, क्योंकि अगर आपको आपकी जॉप सेव करनी है, तो आपको AI सीखना पड़ेगा, और AI अगर आप सीखते हो, तो आपकी जॉप खतरे में नहीं है, सिम्पल सी बात ह तो आपको AI सीखना पड़ेगा, चाहट जीपीडिन एकसल कोर्स बस नौ रुपे में आपको सीखने मिला है, मेरे अप्लिकेशन के पर पहले थाउजन स्टूडन के लिए, तो अगर आप इंट्रेश्टर तो ज़रूर चेक आउट कीजिए, और भी धेर सारे कोर्स से, अग सीख सकते हैं, फिलाल तो चैट, जीपीटी, मोबाल में कैसे इस्तमाल करना, एक छोटा सा मुझे लगा कि यह इंफोर्मेशन मैं आपको देदू, तो यहाँ पर मैंने यह इंफोर्मेशन देनी की कोशिश की, कोशिश कैसे लगी मुझे जरूर बताना, कमेंट करना, लाइ कल भी करना यार, बाई बाई